तो चलिए फेटर्ट्स आज की इस वीडियो में हम लग बात कहने वाले हैं कि Central Bank of India का Nomination Faculty form D1 को कैसे फिलब करैंगे चलिए आज की इस वीडियो में इस टोपिक पर बात कहने वाले हैं तो चलिए वीडियो पे बने रहेगा वीडियो बिल्कुल अन तक देखेगा ताकि सारा जीज आपको किलियर हो जा है और आप भी इस वीडियो के देखने के बाद आपको कोई भी दिक्कत ना हो पाया तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं तो यहाँ पर सबसे पहले आपको ब्राँच नेम देना है जहां पर रहाँ होगा इस यहां पर यहां पर डीपोजिट यहांक आपका जो है जो हैma aonची किस टाइब का सेविंग है कैरेंग का लिए तो जिस आनुसार होगा आप आप अपने पास्बुक से देखके यहां पर लिख लिजेगा इसके बाद एकाउंट नमबर को देदेना है जो भी आपका 12-16 डिजिट का अकाउंट नमबर होगा उस एकाउंट नमबर को यहां पर फिल कर देना है इसके बाद यहां पर आपको देखे यहां पर नेम औफ नोमनी तो नोमनी का यहाँ प檢़ पर प् publi दे दयाना है ऐद लोगस हम 117 00 a.p यीश के बाद यहाँ पर फ़श्ट नेम जो भी होगा यहाँ पर आपको दे देना है इसके बाद यहाँ पर आपको एज कितना है नोमनी का तो जो भी एज होगा यहां पर एज नोमनी का दे दना है इसके बाद यहां पर रिलेशन सिप आफ डिपोजीटर तो यहां पर आपका जो है नोमनी के साथ किस परकार यहां पर रिलेशन है ब्रदर है सन है डाउटर है जो भी है यहां पर रिलेशन जो भी होगा फोन नंबर यहां पर देदना है इसके बाद यहां पर मॉयल नंबर जो भी होगा यहां पर मॉयल नंबर को देदीजेगा इसके बाद यहां पर इमेल आइडी आपके पास होगा तो आप अपना इमेल आइडी यहां पर देदीजेगा यहां पर फिलफ होगा इस जैसा यहां पर आप अपना अपना यहां पर आपको पर देने के बाद यहां पर आपको लेना इसके दौरन जैब्स की आफे आपकर मींहीं होगा तो यहाँ पर पर फिर से यहाँ पर आपको यहाँ पर नेम लिख देना है और फिर यहाँ पर नोमनी का नेम लिख देना है तो यहाँ पर अगर 18 साल से कम उमर होगा नोमनी का तब यहाँ पर देना अन्य था यहाँ पर इस कॉलम को छोड़ देना है इसके बाद यहाँ लिए यहां पर आपको जरूरी है नेमों का सब्सक्राइज可र चाहिए तो इस परकार आप विल्कुल सब्सक्राइज परकूल को फिल अपर दीजिए सब्सक्राइज आप प्रकार आप लकुल इसफारं को फिल अब करने में कहीं भी दिखत थो मेरे कॉमेन्ट बॉक्स में पूछेंगा मैं उसका ज़ाब देने का कोशिप करणेंगों छलिए बाकिया मिल्टे नेक्स्ट व muốn कुली segregated